हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल स्मार्ट लेनिंग एवरी डेई, टूड़े वी विल डिस्कॉस अबाउट थॉमस लॉज, आज का हमारे इंपोर्टेंट टॉपिक और राइटर थॉमस लॉज, थॉमस लॉज है जो इनका बर्थ हुआ 1558 में, इनकी डैथ हुई 1625 मे इनकी एजुकेशन हुई Trinity College Merchant Taylor School University of Oxford से, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लीजे, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजे, और पे सिलेक्ट कर लीजे, इस सी क्या होगा, मैं जो भी नहीं वीडियो उप्लोड करूँगी, उसकी को भी इन पीरियट के टाइम के एक फेमस ऑथर रहे, और इनके कुछ इंपॉर्टन वर्क्स है, रोजाइलेंड इनका काफी इंपॉर्टन एंद फेमस नौवल है, यूफिस गोल्डन लेजेशी, ये इनका फेमस नौवल था, और रोजाइलेंड जो वर्क लिखा था, था जौन लिली से इंस्पायर होकर ये वर्क लिखा था, और रोजाइलेंड से इंस्पायर होके, रोजाइलेंड से इंस्पायर होके, सेकस्पियर ने अपना वर्क लिखा, एज यू लाइक इट, एक्जाम्स में भी आपसे कुश्चन पूचे जाते हैं, एज लाइक इट का प्लॉट है जो Shakespeare ने कहां से बॉरो किया Thomas Lodge के रोजाइलेंड से and Galicus and Scylla Galicus and Scylla जो वर्क है Thomas Lodge का Shakespeare ने Titus andronicus का प्लॉट यहां से बॉरो किया था Thomas Lodge के इस वर्क से Shakespeare ने अपने Titus का प्लॉट बॉरो किया and the wound of civil war Thomas Lodge का next work है the wounds of civil war the wounds of civil war is an elizabethan era stage play written by thomas lodge the wounds of civil war है जो वो elizabethan के time का एक stage play है जो written by thomas lodge ने लिखा a dramatization of the ancient roman conflict between marius and sula the play is generally considered lodge only extra and solo drama then in cover kata a looking glass for london and england यह उन्होंने robert green के साथ लिखा था यह एक इनका play था and collaborated with shakespeare and henry 6th इन्होंने thomas lodge ने shakespeare के साथ एक collaborated work किया henry 6th he respond to stephen gosan condemnations of the stage play school of abuses 1579 यह थी friends हमारी thomas lodge के बारे में जान करी आई होप आपको अच्छी लगी thanks for watching like करे comment करे